हेलो फ्रेंड्स, DDA की नई भर्ती का Official Notification जारी हो चुका है। DDA की फुल फॉर्म है Delhi Development Authority. तो जो भी स्टूडेंट्स सेंट्रल वैकेंसीज की तैयारी कर रहे हैं या सेंट्रल में जॉब पाना चाहते हैं, उन सभी को इन पोस्टों को एक बार देख लेने हैं। अगर आप क्वालिफिकेशन के लिए एलिजिबल यहाँ पर होते हैं तो फिर आप इनका फॉर्म जरूर अप्लाई करें। इस वीडियो में डिटेल में हम डिस्कस करेंगे किन किन के लिए भर्ती आई हुई है, age limit क्या है, फॉर्म फीस कितनी लगने वाली है। तो कंप्लीट डिटेल इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, तो वीडियो पूरा देखना है। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लेना है इसी तरह के और इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के लिए। फॉर्म दोस्तों तीन जून यानी कि आज से स्टार्ट हो चुके हैं और फॉर्म भरने की अंतिम तिथि है दो जुलाई शाम को छः बजे तक आप अपना फॉर्म अप्लाई कर पाएंगे। तो यहाँ पर दोस्तों आपको ये बात ध्यान रखनी है, तो जल्द से जल्द अपना फॉर्म अप्लाई कर देना है। इसके बाद में आपकी जो एग्जामिनेशन होगी वो फर्स्ट स्टेज पर होगी अगस्त सितंबर में, और उसके बाद में जो बाद में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, जो फिजिकल टेस्ट वगैरह आपके होंगे वो फिर बाद में नोटिफाई करे जाएंगे। ये बातें आपको ध्यान रखनी है। इसके बाद में बात करते हैं किन किन पोस्टों पर भर्ती आई हुई है। तो असिस्टेंट अकाउंट अकाउंट्स ऑफिसर की, जिसमें दोस्तों क्वालिफिकेशन आपका चार्टेड अकाउंटेंट सीए किया हुआ होना चाहिए, कंपनी सेक्रेटरी सीएस किया होना चाहिए, या फिर आईसीए आईसीडब्ल्यूए किया होना चाहिए, या फिर master in financial control MBA करा हुआ भी आप इसमें फॉर्म भर सकते हैं। तो ये दोस्तों टोटल इसमें वैकेंसीज इक्यावन पदों पर है, जिसमें अलग अलग कैटेगरीज आप यहाँ पर अपनी अपनी देख पा रहे हैं। इसके बाद में सेकंड जो भर्ती है असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर एएसओ की भर्ती है, जिसमें क्वालिफिकेशन है बैचलर डिग्री और equivalent from any required university, ये आपको ध्यान रखना है। इसके बाद में कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी, और इसमें टोटल पोस्ट है एक सौ पच्चीस और अलग अलग कैटेगरीज की आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। और इसी तरह से सेम डिटेल्स जो है सारी भर्तियों की यहाँ पर बताई गई है। लीगल असिस्टेंट आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, जिसके टोटल पंद्रह पद हैं, नायब तहसीलदार के चार पद हैं, और उसके बाद में जो छठी भर्ती है जूनियर इंजीनियर सिविल की, जो उसमें दो सौ छत्तीस पद हैं, और सर्वेयर यानी कि तेरह पद इसमें हैं, और पटवारी के चालीस पद हैं। इस तरह से दोस्तों जो सारी भर्तियां हैं, जूनियर सेक्रेटरियल असिस्टेंट की एक सौ चौरानवे पदों पर भर्ती है। तो कंप्लीट डिटेल्स आपको यहाँ पर दी हुई है कि कैटेगरी वाइज सारी डिटेल्स यहाँ पर दी हुई है। नोटिफिकेशन आपका टेलीग्राम पर शेयर कर दिया है, डिस्क्रिप्शन में नोटिफिकेशन का लिंक डाल दूंगा, जिसको देख करके आप सारे डाउट्स दूर कर पाएंगे। और फिर भी अगर आपको यहाँ पर कुछ समझ में नहीं आ रहा है, आपके डाउट्स क्लियर नहीं होते हैं, तो आपको एक शॉर्टकट बिल्कुल आसान तरीका बताता हूँ। तो सारी टेंशन हटा करके आपको सिंपली गूगल क्रोम पर आना है और यहाँ पर सरकारी रिजल्ट आपको सर्च करना है। सरकारी रिजल्ट आप जैसे ही सर्च करेंगे, सरकारी रिजल्ट में लेटेस्ट जॉब वाले आपको पोर्टल पर आना है और यहाँ पर आने के बाद में लेटेस्ट जॉब आप, आप जब देखेंगे तो Delhi DDA various post online form दो हज़ार तेईस लास्ट डेट दो जुलाई यहाँ पर बताई जा रही है। तो इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करते ही आपके सामने कंप्लीट जो शॉर्ट शॉर्ट डिटेल्स हैं जिनकी आपको ज़रूरत है वो सारी आपको यहाँ पर शो हो जाएंगी। यहाँ पर आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं कि इंपॉर्टेंट डेट्स यहाँ पर अलग पोर्टल में बताई है, एप्लीकेशन फ़ीस बताई है कि जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस को हज़ार रुपये यहाँ पर फीस देनी होगी और एससी एसटी और जो फीमेल कैंडिडेट्स हैं उनको कोई पैसे नहीं देने हैं फॉर्म भरने के लिए। ये डिटेल्स आप यहाँ पर देख पा रहे हैं।
Age limit आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं कि मिनिमम एज 18 वर्ष है पोस्ट वाइज और मैक्सिमम एज 35 वर्ष है पोस्ट वाइज अलग अलग रिलैक्सेशन वहाँ पर दिया हुआ है। और यहाँ पर डीडीए वेरियस पोस्ट रिक्वायरमेंट आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, पोस्ट डिटेल्स जैसा कि हमने अभी डिस्कस कर लिया है, तो यहाँ पर आपको शॉर्ट में और बताया गया है, तो ये आप यहाँ पर देख पाएंगे। इसके बाद में डीडीए जॉब्स की जो कैटेगरी वाइज वैकेंसी डिटेल्स है वो यहाँ पर बताई है कि किस किस कैटेगरी में कितनी वैकेंसी है, ये आप यहाँ पर देख लेंगे। और how to fill DDA requirement का जो फॉर्म है किस तरह से आपको फिल करना है तो वो प्रोसेस बताई है। और यहाँ पर ज़रूरी जो लिंक्स है आपका अप्लाई करने का और बाकी जो सारी डिटेल्स है यहाँ पर आप बिल्कुल सिंपल वे में सीधा क्लिक करके अपना ऑनलाइन फॉर्म भर पाएंगे जो भी कैंडिडेट्स इंटरेस्टेड हैं। इस वीडियो में दोस्तों इतना ही। आई होप आपके सारे डाउट्स दूर हुए होंगे। फिर भी कोई डाउट रहता है, फिर भी कोई आपकी समस्या रहती है, कमेंट करके जरूर बताएं। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें इसी तरह के लेटेस्ट अपडेट्स के लिए। Thanks for watching this video.